सिर्फ आधा घंटे में बनने वाली ये बहुत मज़ेदार सी चिकन की रेसिपी मेरे हस्बैंड की फेवरेट है और इतनी फेवरेट है कि he can eat it every day. वो अलग बात है कि मैं रोज़ बनाती नहीं हूँ क्योंकि ओवर ईटिंग हो जाएगी। तो अगर आप भी डाइटिंग पे हो तो ये रेसिपी ट्राई मत करना क्योंकि कंट्रोल बिल्कुल नहीं होगा, इस बात की गारंटी मेरी है और आप भी ओवर ईटिंग कर लोगे। Welcome है आपका Samad's Kitchen में। यहाँ पर मैंने तेल लिया है आधा कप कुकर में, क्योंकि हम झटपट बना रहे हैं। एक चम्मच ज़ीरा, तीन लौंग, तीन इलायची, एक बड़ी इलायची, दालचीनी, दो तेज़ पत्ते, इन सभी चीज़ों को डाल करके थोड़ी देर चटकने देंगे और खुशबू आने तक फ्राई करेंगे। एक कप कटी हुई प्याज डालेंगे, प्याज को भी गुलाबी होने तक फ्राई करेंगे। अब इसमें डाल देंगे एक किलो चिकन धुला हुआ और इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक और हरी मिर्च कुटी हुई। इसके साथ इसको तीन चार मिनट तक तेज़ आंच पर खोल करके पकाएंगे और आप देखेंगे कि चिकन एकदम वाइट हो गया है। अब डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर, डेढ़ चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्च और दो टेबलस्पून इसमें जाएगा बिरयानी मसाला। किसी भी ब्रांड का बिरयानी मसाला आप ले सकते हैं। आधा कप टमाटर जाएंगे कटे हुए और इन सब चीज़ों को तेज़ आंच पर भून लेंगे। तो पाँच से छः मिनट या छः सात मिनट भून लें मीडियम फ्लेम पर और आप देखेंगे कि थोड़ी देर में कलर बढ़िया सा हो जाएगा। तो ये भुनाई करने पे चिकन की स्मेल भी चली जाती है और टेस्ट अच्छा आ जाता है। आधा कप फेंटा हुआ ताज़ा दही डालेंगे और इसके साथ भी चलाते हुए पकाएंगे। तो अब यहाँ पर तीन हरी मिर्च, हरी धनिया कटी हुई और पुदीने के कुछ पत्ते भी डाल देंगे, जिससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा और भुनाई करते टाइम ही डाला है। अब पानी डाल देंगे आधा कप और इस पर ढक्कन लगा देंगे कुकर का और हाई फ्लेम पर दो से तीन विसल ले लेंगे, क्योंकि मुझे झटपट बनाना है इसलिए आज मैं धीमी आंच पर नहीं पकाऊंगी। तो इसी बीच जब तक यहाँ पे विसल आएगी, अब मैंने यहाँ पर एक बड़ा पतीला ले लिया है और इसमें पानी लिया है। इसमें सभी मसाले जैसे कि स्याह ज़ीरा, लौंगे, इलायची, तेज़पत्ता, दालचीनी, हरा धनिया, हरा पुदीना और हरी मिर्चें, साथ में नमक डाल करके इस पानी को उबाल लेंगे। इससे बहुत ही फ्लेवरफुल पानी तैयार होता है और चावलों में इसकी अच्छी खुशबू चली जाती है। अब तो आप समझ गए होंगे कि क्या बन रहा है। और यहाँ पर एक किलो बासमती राइस है जिसको कि आधा घंटे पहले भिगो दिया था। आप इसको तेज़ आंच पर पकाएंगे तो छः से सात मिनट इसको पकाएंगे। चावल इतना पकाना होता है सेवेंटी परसेंट, मतलब उसमें थोड़ी कनी रह जाए। इस बीच कुकर भी तीन विसल हो गई थी, थोड़ी सी बची विसल तो उसको निकाल दिया है मैंने। और यहाँ पर एकदम बिल्कुल देखें स्टीम सेटल होने के बाद चिकन परफेक्टली कुक लग रहा है। तो यहाँ पर चिकन तो तैयार हो गया है। चलें अब चावलों को भी स्ट्रेन कर लेते हैं क्योंकि ये भी कुक हो गए। तो चावल मैंने स्ट्रेन कर लिए हैं। अब उसी पतीले में यानी बड़े भगोने में डालेंगे, अब इसकी लेयरिंग करेंगे। तो पहले राइस डाल देंगे, और अब डालेंगे इसमें चिकन। तो बहुत ही झटपट और आसानी से बनने वाली ये चिकन बिरयानी है, जो मेरी फैमिली की फेवरेट है, स्पेशली मेरे हस्बैंड की। तो यहाँ पर ऊपर से लेयर डालेंगे राइस की और अब इसको अच्छी तरह से फैला देंगे। अब बाकी बचा हुआ चिकन भी डाल देंगे। बहुत जल्दी बन जाती है ये और बहुत ही फ्लेवरफुल, मतलब खुशबू बाहर तक जाएगी, लोग आपसे पूछेंगे ज़रूर कि आज क्या बन रहा है घर में। अब ये केसर वाला मिल्क है, तो थोड़े गर्म दूध में थोड़े केसर डाल दिए थे, होल करेंगे और इसमें फूड कलर डालेंगे। फूड कलर ऑप्शनल है। घी डाल देंगे इसी होल में, जिसे जो कलर है पूरे में फैलेगा नहीं और बढ़िया सा कलर आएगा। पुदीने के पत्ते डालेंगे, थोड़ा धनिया भी डाल सकते हैं आप चाहें तो। ढाकेंगे और अब इसको दम पर लगाएंगे। तो पहले एक तवा रख दिया है जिसे तली पर लगे नहीं, 10 से 15 मिनट तक स्टीम पर पकाएंगे और 15 मिनट के बाद ये देखें, बहुत ही खुशबू वाली बहुत मज़ेदार चिकन बिरयानी बन करके तैयार हो गई है, इंस्टेंट और बहुत यमी। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें और मुझे अपना फीडबैक भी दें। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी, ये बहुत इंस्टेंट है और बड़ी मज़ेदार है। तो मैं जो बिरयानी का मेरा जो कॉम्बो होता है वो होता है कचुम्बर सैलेड और साथ में पुदीने का रायता। आपकी बिरयानी का कॉम्बिनेशन कैसे कंप्लीट होता है, आप बिरयानी के साथ क्या खाना पसंद करते हैं, ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएं। देखते रहें Samad's Kitchen ऐसी मज़ेदार और बहुत आसान रेसिपीज़ के लिए। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रेसिपी में। Thank you so much.